तो मैं आपको एक बात कहना चाहता हूं, सभी बच्चों को ध्यान रखो। देखो, यूपीएससी में सेलेक्ट होना इतना आसान नहीं है। When you will write the answer, you are when you will practice the mains answer writing, या चाहे आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं, ठीक है, तो आपको कुछ ऐसी बातें हैं जिस पर आपको <coughs> न्यूट्रल रहना चाहिए। क्या ना, न्यूट्रल रहना चाहिए। देखो, ये चार चीज़ें हैं, ये चार चीज़ें हैं जो अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। इन चार चीज़ों पे आपको कभी भी बात नहीं करनी चाहिए। इन चार चीज़ों पे आपको कभी भी बात नहीं करना चाहिए। चार चीज़ों पे देखिए, चार चीज़ों पे क्या क्या बातें नहीं करते। देखिए, सबसे पहली बात, आपको किसी भी रिलीजन की बात नहीं करना चाहिए, किसी भी रिलीजन की बात नहीं करना, यानी कि धर्म की बात नहीं करना चाहिए। मान लो आप चाहे मेंस में आपके पास क्वेश्चंस हैं, या मान लो आप यूपीएससी में इंटरव्यू देने गए हैं, पूछ लिया जाए भाई आप हिंदू धर्म है, बताओ हिंदू धर्म की कुछ खासियत, या मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, आपको हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई तो करना ही नहीं है। अगर सेकेंडली अगर मैं आपको बात करूं तो ना ही आपको <coughs> किसी भी रीजन की बात करनी है। रीजन की बात करें मतलब किसी भी क्षेत्र की विशेष तौर पे बात नहीं करनी है। ये नहीं कि मैं हिंदू, मैं बिहार से हूँ तो मैं यहाँ की बात करूँगा, यूपी से हूँ, नहीं सर हम बिहार वाले तो बहुत अच्छे होते हैं सर, बिहार में देख लीजिए सर, बिहार के लोग बहुत इंटेलिजेंट होते हैं पढ़ने में, वो IAS ही बनते हैं सर, हम तो बन सकते हैं, हमारे अंदर काबिलियत है। नहीं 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 नहीं, यूपी वाले सर हम तो जय श्री राम करने में बहुत आगे रहते हैं, नहीं नहीं, इन सब की बात नहीं करना। सर हम हरियाणा वाले हैं, हम तो कुश्ती करने में बहुत आगे रहते हैं, हम तो मेडल लेके ही आएंगे, ये हमारी पहचान है, कभी भी नहीं, राइट। और दो चीज़ के बाद मैं तीसरी चीज़ में आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना चाह रहा हूँ, आप कभी भी किसी भी कास्ट की बात नहीं करेंगे, कास्ट की बात, जाति की बात नहीं करेंगे, राइट। किसी भी जाति की बात आपको नहीं करना है कि मैं बनिया हूँ, राइट, मैं यादव हूँ, मैं अहीर हूँ, मैं कुम्हार हूँ, मैं ब्राह्मण हूँ, मैं छोटी जाति हूँ, कभी भी नहीं, राइट। और एक जो है, ना ही आपको कभी व्यक्ति विशेष की बात करनी है, ना ही किसी भी आप पर्सन की बात करनी है। नहीं कि आप गए, आप राहुल गांधी की बीजेपी की सरकार है तो आप राहुल गांधी की एकदम बुराई भर भर के करके आ गए, अरे सर उनको तो अकल ही नहीं है, ये तो ये है, वो तो वो है, ये तो पप्पू है, ऐसा ऐसा बिल्कुल नहीं। पता चले तुम राहुल गांधी की बात कर रहे हो तो समझ जाएंगे, no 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 no, right. या नहीं आप गए, आप मोदी की तारीफ कर दिए, या नहीं मोदी सर मोदी ये नहीं कर रहा है, वो नहीं कर रहा है, नौकरी नहीं आ रही है, ये नहीं आ रही है, वो नहीं आ रही है, नहीं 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 कभी। तो इन चार चीज़ों पर आपका आंसर हमेशा न्यूट्रल रहना चाहिए। क्या न्यूट्रल रहना चाहिए, इसको आप ध्यान में रखो, राइट। अगर कभी भी आपसे अगर कभी इंटरव्यू में या कहीं भी अगर आपसे पूछे तो आप कहना sorry sir, it's a very complex issue, right sir, I am very sorry, right, I am so sorry sir, आप क्या क्या आप आगे निकल सकते हो। और आंसर में भी कभी भी ये नहीं रिलीजन से आपको बचना है, रीजन से आपको बचना है, राइट। रीजन मतलब किसी भी विशेष तौर पे कोई भी रीजन जो क्षेत्र हो, राइट, किसी भी कास्ट की बात नहीं करनी है, किसी भी पर्सन की बात नहीं करनी है। समझ में आ रही बात, राइट। पता चले तुम्हें थोड़ा सा तो अकल होती है, थोड़ी सी बुक पढ़ते हो और गांव में मोहल्ले में चाय चौक चौराहा पे कहीं भी खड़े होकर के चाय सुट्टा बार कहीं भी जाके आप भाषण छोड़ना शुरू कर देते हो। नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, वैसा नहीं होना चाहिए, राइट। आज से एक बात ध्यान रखना, राइट, ध्यान रखना, राइट, बिना भी, बिना किसी भी without any on information you don't have to be reply, you don't have to be talk any matter, right. Specially इनकी बात तो आप करो ही नहीं, राइट, क्योंकि आप IAS बनने जा रहे हो, राइट है, आप सिविल सर्वेंट बनने जा रहे हो, राइट है ना। तो सिविल सर्वेंट बनने की एक क्वालिटी होनी चाहिए, आपको हर चीज़ को पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरीके से आपको देखना, राइट। आपको न्यूट्रल तरीके से देखना है। आप खुद देखो ना, देश में मान के चलो कहीं भी कोई बहुत बड़ा दंगा हो गया, राइट, मान लो आप डीएम बन गए, राइट है, आपके क्षेत्र में आइए, आपके क्षेत्र में हिंदू मुस्लिम की बहुत तगड़ी लड़ाई हो गई, तो तुम बोलोगे नहीं नहीं ये हिंदू वाले जो है ना बहुत बदतमीज है, ये हिंदू वाले बहुत बदतमीज है, ये ये करते आ रहे हैं, मुसलमान तो और भी बदतमीज है, ये भी ऐसे कर देंगे। नहीं नहीं ऐसा नहीं है भाई, आपको ऐसी बातें नहीं करनी। You have to be neutral because you are going to become a civil servant, right. तो इन चीज़ों पे थोड़ा सा फोकस करिए, थोड़ा सा सीरियस तरीके से समझने की कोशिश कीजिए और न्यूट्रल रहिए। Is it clear? बाकी अगर आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, राइट है ना, और दूसरों को भी शेयर करना। किसी भी रिलेटेड कोई भी यूपीएससी रिलेटेड कोई भी प्रिपरेशन हो, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में इंक्वायरी आप ले सकते हो, ठीक है। Is it clear? तो चलिए, थैंक यू सो मच। अब मेरा एक जाते जाते एक और मंत्र, अगर आपके अंदर है मेहनत करने का हुनर तो जरूर बन सकते हो IAS या IPS ऑफिसर। ये नहीं है, ये, ये भूल जाओ कि तुम यहाँ आओगे, यहाँ मतलब दिल्ली आओगे तो ही तुम IAS ऑफिसर बनोगे, कुछ भी नहीं है। तुम आप जहाँ हैं, जिस जगह हैं, आप वहीं रहिए। As a mentorship programme, personal mentorship guidance क्या पढ़ना है और कहाँ से क्या पढ़ना है उसका रिसोर्स भी मैं आपको बताऊंगा, राइट। आप मेंटोरशिप प्रोग्राम के थ्रू आप कनेक्ट हो सकते हैं, प्रिपरेशन कर सकते हैं, इसमें डेमो भी है, ठीक है। Thank you, bye bye, take care, prepare कीजिए, ठीक है, bye bye, thank you. Channel को जरूर सब्सक्राइब करें, दूसरों को भी शेयर कीजिए। Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है।